दोस्तों आज अपन बात करेंगे कि साला दरपन पर अपनको सेशनल मार्क्स कैसे फिलप करना है उसकी सारी स्टेप बाइ स्टेप आपन प्रोसेस आज देखेंगे कि कैसे अपनको साला दरपन पर सेशनल मार्क्स की इंट्री करनी है तो सबसे पहले मैं लोगिन कर लेता इक्जाम सेंटर लोगिन जो स्कूल का है, उसके अंदर प्राइवेट स्कूल, यहां पर मैंने अड्ड डाल दिये, जैसे मैं लोगिन करता हूं तो हम साला दरपण के अंदर entered हो जाते हैं ठीक है यहाँ पे left hand side में आपने 3 dots जो lining है उस पे अपनको exam activities पर अपन को click करना है ठीक है exam activities पर अपन click करेंगे मैं कैसे कैसे अपनको सेशनर marks के entry करनी है उस सारी step by step अपन follow करेंगे तो यहाँ पर अपने देखते हैं जैसे 3 dots पर क्लिक करते हैं, दो option अपने सामने आता है, report and exam activities, exam activities में आपन नीचे नीचे देखेंगे, session marks entry, session marks entry पर अपन जैसे ही क्लिक करेंगे, तो अपने सामने दिखाएगा कि 23 चोईस के जो session है, उसकी classes, अपन मालों 8th class की या 5th class की entry कर रहे है, class अपने select कर ली, और subject अपने पास आजाएगे, कि कौन से subject के अपन, session marks बच्चे के अपडेट कर रहे है, ठीक है, step by step आप देखिएगा इस चीज़ को, तो यहाँ पर मैं कोई भी एक, जैसे math subject मैं ले लेता हूँ, और जैसे म कार अपन जो other subject हैं, बच्चे के, जैसे math हो गया, math के बाद में कोई English ले लिया, Hindi ले लिया, जो भी subjects है, कोई भी subject अपने सामने आजाएगे, जैसे ही अपन यहाँ पर जो detail होगी, उसमें बच्चे के serial number हो गया, roll number हो गया, बच्चे का नाम हो गया, father's name हो गया, और marks हो गय या मालो 20 marks अपने दिये हैं, तो इस तरीके से अपन 1 by 1 करके सभी बच्चे के marks अपन अपडेट कर देंगे, और फिर यहाँ से यह print का option है, यहाँ पर print के option पर क्लिक करके अपन, इन बच्चों की जो session marks अपने fill up किये हैं, उनका print out ले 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 और close check कर लेंगे, इसी मैंने ले लिया, एक बार server का दुबार रही login कर लेते हैं, server issue आ गया, यहाँ पर मैं login पर गया, login पर नीचे जैसे slide करेंगे, यह login portal आ गया, school and exam center, private school, यहाँ पर मैं डालता हूँ, 8RT7, T788, जैसे मैं login करता हूँ, यह अपना login हो गया, यहाँ से अपन वापस three dot पर क्लिक करेंगे, exam activities, session mark center, यह session mark center है, फिप्थ क्लास का आपन ने देख लिया, एर्थ क्लास का आपन देखेंगे, subject अपन को भी subject लेंगे, यहाँ से अपनको subject लेके select करना है, सब्जेक लेके यहाँ पर session marks entry करनी है, one by one करके अपन session marks के entry कर लेंगे, फिर जैसे अपने session marks पूरे complete हो जाएं, तो यहाँ पर अपनको print out लेना, इसका print out लेके अपनको last में, final submission में इसको save करना है, तो यहाँ प सब्घसे के session marks अपने save हो जाएंगे, तो जाएँण से परकार के अपने session marks लेना है, और चेक करना कि किसी सब्जेक्ट में आपके सामने दिक्कत आ रही है और भी कोई क्वेरी आपकी हो सेशन मार्क्स के रिगारिंग तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं हम उसका सारा सुलिशन आपको प्रवाइड करा देंगे थैंक्यू